हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ आप लोग एकदम मस्त होंगे, पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की क्लास में हम लोग Bsc first year zoology first semester cytology cell structure and function के क्वेश्चन को, एमसीक्यूज़ को डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले 50 क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं। इससे पहली वाली क्लास में जाके आप लोग देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और क्लास Cytology की थ्योरी भी पढ़ सकते हैं। तो आज हम लोग कंटिन्यू आगे के एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे और साथ में उसका डिटेल एनालिसिस भी करेंगे। तो 51 क्वेश्चन नंबर 51, cell organelles found only in plant. ऐसा कौन सा कोशिका अंगक है जो केवल पौधों में पाया जाता है? तो गाल्जी का अगर देखा जाए, गोल्जी बॉडी, तो ये तो प्लांट और एनिमल दोनों सेल्स में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी दोनों में होता है, राइबोसोम्स भी दोनों प्रकार की सेल में पाए जाते हैं, प्लांट हो या एनिमल। लेकिन जो प्लास्टिड होते हैं केवल प्लांट सेल में ही पाए जाते हैं। तो इस राइट आंसर हो जाएगा plastid. Question number 52, the bright colours of ripe fruit are due to. पके फलों का चमकीला रंग किसके कारण होता है? तो चमकीला रंग होता है क्रोमोप्लास्ट के कारण। चार प्रकार के होते हैं ये, जैसे ल्यूकोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट, तो ये सब अलग-अलग चीज़ों में पाए जाते हैं। जैसे मूली है तो वाइट होता है, उसमें कोई कलर नहीं तो उसमें ल्यूकोप्लास्ट पाया जाता है। क्लोरोप्लास्ट जितनी हरी संरचना वाली चीज़ें हैं, जैसे पत्तियां हैं, हरी हरी सब्जियां हैं, ठीक है। इसी तरह से क्रोमोप्लास्ट जो है, क्रोमोप्लास्ट रंगीन वर्णक होते हैं। कैसे होते हैं? रंगीन वर्णक, ये पके फलों में होते हैं, इसीलिए पके फलों का रंग चमकीला होता है। Plant cell differ from animal cell because of. निम्न में से किस गुण के कारण पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न होती है? पादप कोशिका में कोशिका भित्ति और क्लोरोफिल की उपस्थिति होती है, जो कि जंतु कोशिका में एब्सेंट होते हैं। अब question number question number 54, which of the following organelles is bounded by two unit membrane. Double membrane structure कौन सा इसमें से कोशिका अंगक है? तो क्लोरोप्लास्ट जो है ये इसमें दो मेम्ब्रेन होती है, एक आउटर मेम्ब्रेन एक इनर मेम्ब्रेन। बाकी गोल्जी कॉम्प्लेक्स, पेरोक्सिसोम और लाइसोसोम ये सब सिंगल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर हैं। निम्नलिखित में से कौन से एक कोशिकीय भाग का सही वर्णन किया गया है? Which one of the following cellular parts is correctly described? Thylakoids जो होते हैं चपटे झिल्लीदार संरचनाएं होती हैं और ये परस्पर मिलकर क्या बनाती हैं? गरेना बनाती हैं। तो इसको हम लोग इधर थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं।
मान लीजिए ये आपका क्लोरोप्लास्ट है, ये डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होते हैं, इससे पहले अभी क्वेश्चन मिला था। ये आउटर मेम्ब्रेन है, ये इनर मेम्ब्रेन है, ये इंटर मेम्ब्रेनल स्पेस बोलते हैं इसको, outer membrane, outer membrane, this is your inner membrane, inner membrane, और इसको बोलते हैं inter, inter membranal, inter membranal space. और ये जो है बीच में, इसमें बहुत सारे थैलेकॉइड्स होते हैं। तो थैलेकॉइड इस तरह के, इस तरह से बंडल्स के रूप में चपटी संरचनाएं एक दूसरे के ऊपर लदी होती हैं, तो इसको कहते हैं ग्रेना। क्या बोलते हैं? ग्रेना। इस जो संरचना बनाते हैं थैलेकॉइड डब्बे की तरह एक के ऊपर एक, एक के ऊपर रखे होते हैं, तो इस तरह की संरचना को ग्रेना कहते हैं। और ये इस तरह से ग्रेना लेमेली से जुड़े होते हैं। ग्रेम, ग्रेना या इंग्लिश में इसको स्ट्रोमा भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा। तो इस ये बीच में जुड़े हुए होते हैं। मान लो यहाँ भी थैलेकॉइड इस तरह से इकट्ठा हैं और बीच से जुड़े हुए हैं, तो इसको बोलते हैं ग्रेना, ग्रेना लेमेलिया स्ट्रोमा, स्ट्रोमा लेमेली, लेमेली या ग्रेना बोलते हैं, ठीक है, ग्रेना लेमेली। तो कुछ इस तरह के थैलेकॉइड क्लोरोप्लास्ट के अंदर लगे हुए होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 56, थैलेकॉइड घटक होते हैं। अभी देखे हैं थैलेकॉइड किसके घटक होते हैं, तो थैलेकॉइड क्लोरोप्लास्ट के घटक होते हैं। क्लोरोप्लास्ट में चपटी संरचनाएं थैली की तरह नीचे ऊपर रखी होती हैं, डिब्बे की तरह। From the following select the statement that is true, निम्नलिखित में से सत्य कथन का चयन कीजिए। तो इसमें कौन सा सही है? क्लोरोप्लास्ट पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं परंतु प्रोकैरियोटिक अथवा जंतु कोशिकाओं में नहीं पाए जाते हैं। जंतु कोशिकाओं में नहीं, लेकिन इसमें प्रोकैरियोटिक में कुछ एक्सेप्शन होते हैं, जैसे साइनोबैक्टीरिया। तो साइनोबैक्टीरिया में क्लोरोप्लास्ट पाया भी जाता है। क्वेश्चन है 58, select the wrong statement from the following, निम्नलिखित में से गलत कौन सा है? क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में थैलेकॉइड झिल्ली से परिसीमित एक भीतरी कक्ष थैलेकॉइड गुहा होती नहीं, क्योंकि थैलेकॉइड केवल क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं पाए जाते, तो इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा।
Question number 59, quantasomes are found in. Quantasome पाए जाते हैं, तो क्वांटासोम जो है ये क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? ये क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं। जैसे थैलाकॉइड है ये भी क्लोरोप्लास्ट में ही पाए जाते हैं और क्वांटासोम भी क्लोरोप्लास्ट में पाए जाने वाली संरचनाएं हैं। Question number 60, stroma is the ground material of which of the following. Stroma निम्न में से किसका आधारीय पदार्थ है? तो अभी बताए थे स्ट्रोमा, स्ट्रोमा लेमिली ये सब क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं। टमाटर का लाल रंग होता है, red colour of tomato is due to, किसके कारण होता है? तो इसमें लाइकोपिन पाया जाता है। क्या होता है? लाइकोपिन। लाइकोपिन के कारण टमाटर का रंग लाल होता है। Which of the following is a part of endomembrane system of eukaryotic cell. Eukaryotic कोशिका में अंतः झिल्ली तंत्र का हिस्सा कौन है? तो ये तीनों जो है नहीं होते हैं, पराक्सीसोम, क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, इनको छोड़ के बाकी जितने भी Cell organlese होती हैं, गोल्जी कॉम्प्लेक्स है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, लाइसोसोम्स है, ये सब अंतः झिल्ली तंत्र के निर्माण करते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा सही? Golgi complex. Question number 63, which type of membrane is most abundant within a cell. कोशिका के अंदर कौन सी मेम्ब्रेन सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? तो वो है E R membrane, endoplasmic reticulum. तो हम लोग अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा न्यूक्लियर इन्वेलप। क्या है? Nuclear envelope is a derivative of. केंद्रीय आवरण व्युत्पन्न होता है। तो केंद्रीय आवरण जो होते हैं ये किससे व्युत्पन्न होता है? ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से मिल से डेरिवेटिव है इसका, इससे निर्माण होता है। जैसे केंद्रक होता है, केंद्रक का जो बाहरी आवरण है, केंद्रक भी डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है। तो केंद्रक का जो आउटर मेम्ब्रेन होती है उससे ही फॉर्मेशन होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से उसका फॉर्मेशन होता है। Endoplasmic reticulum is more developed in. Endoplasmic reticulum किसमें अधिक विकसित होता है? तो जो यंग सेल्स होती हैं, यंग नई कोशिकाएं जो होती हैं, तरुण कोशिकाएं, उनमें ज़्यादा डेवलप होते हैं। An interconnecting membranous network of the cell composed of vesicles, flattened sacs and tubules is. Vesicle चपटे थैले जिसको सिस्टर्नी बोलते हैं तथा ट्यूब्यूल्स के कोशिकीय संगठन के झिल्ली में जाल को कहते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में सिस्टर्नी होती हैं। अगला क्वेश्चन है important site for Formation of glycoprotein and glycolipids. Glycoprotein तथा ग्लाइकोलिपिड बनने का प्रमुख स्थल कौन सा है? तो गाल्जी उपकरण होते हैं। देखो गाल्जी उपकरण में ग्लाइकोप्रोटीन भी बनता है और ग्लाइकोलिपिड भी बनता है। और ग्लाइकोलिपिड कहाँ बनता है? ग्लाइकोलिपिड स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बनता है और रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में ग्लाइकोप्रोटीन्स बनते हैं। और गाल्जी उपकरण में दोनों का निर्माण होता है, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड का। Question number sixty eight, the most important function of endoplasmic reticulum is. Endoplasmic reticulum का एक महत्वपूर्ण कार्य है तो प्रोटीन संश्लेषण, इसमें प्रोटीन का निर्माण होता है, क्योंकि वो भी रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, क्योंकि उस पर राइबोसोम्स चिपके होते हैं और राइबोसोम्स फैक्ट्री होते हैं प्रोटीन संश्लेषण की। Main function of dictyosome is, dictyosome का मुख्य कार्य क्या होता है? तो इसका मुख्य कार्य होता है स्रावण। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, Question number seventy, which of the following is related to glycosylation of protein. निम्न में से कौन सा प्रोटीन के ग्लाइकोसाइलेशन से संबंधित है? तो ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये ग्लाइकोसाइलेशन करता है प्रोटीन का। प्रोटीन बनते हैं राइबोसोम में, फिर जाते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, तो वहाँ उनका ग्लाइकोसाइलेशन होता है तो बन जाते हैं glycoproteins. Question number seventy one, when the region of endoplasmic reticulum are studded by ribosome on their outer surface of the cisternae, it is called. Endoplasmic reticulum की सिस्टर्नी की बाहरी झिल्ली पर जब राइबोसोम उपस्थित होते हैं तो उसे कणिकीय इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या ग्रेन्युलर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। Question number seventy two, the endoskeleton of cell is made up of. कोशिका का अंतःकंकाल किससे बना होता है? तो अंतःकंकाल इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बना होता है। Which organelles is present in higher number in secretory cells. कौन से कोशिकांग की संख्या स्रावी कोशिकाओं में अधिक होती है? तो स्रावी कोशिकाओं में जो बहुत ज़्यादा स्रावण का कार्य करती हैं कोशिकाएं, सेक्रेशन का, उसमें डिक्टियोसोम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। बहुत सारे डिक्टियोसोम पाए जाते हैं जिसमें स्रावण जो कोशिकाएं एक्टिवली सिक्रेशन करती हैं। गोल्जी बॉडी ओरिजिनेटेड फ्रॉम, ये जो गोल्जी कॉम्प्लेक्स होता है इसकी उत्पत्ति किस कोशिकांग से होती है? तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है उससे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बनती है, आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। जो स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है इससे गोल्जी काय की उत्पत्ति होती है।
Question number 75, which is not function of Golgi body. निम्न में से गोल्जी काय का कौन सा कार्य नहीं है? तो गोल्जी काय का कार्य होता है ग्लाइकोप्रोटीन बनाना और ग्लाइकोलिपिड, लेकिन ये फैट का सिंथेसिस नहीं करती है, क्योंकि फैट का सिंथेसिस चिकनी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होता है। Question number 76, which of the following is the site of lipid synthesis. निम्न में से कौन सा वसा संश्लेषण का स्थान है? तो चिकनी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होते हैं, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, स्मूथ ईआर, इसमें वसा के संश्लेषण के स्थान होते हैं, यहीं पर वसा का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है question number 77, the Golgi complex play a major role. Golgi सम्मिश्र प्रमुख भूमिका अदा करता है प्रोटीनों और कार्बोहाइड्रेटों के पाचन में। एक सिक्रेशन भी करता है और पाचन भी करता है। Secretory and membrane proteins are processed in, स्रावण तथा झिल्ली प्रोटीन बनते हैं। तो स्रावण का कार्य जहाँ भी स्रावण लिख के आ जाए समझ लो गोल्जी कॉम्प्लेक्स की ही बात की जा रही है। Question number 79, lysosomes were discovered by, lysosome की डिस्कवरी किसने किया था? तो डी डुवे ने किया था। Which of the following statement is incorrect with reference to lysosome. निम्न में से कौन सा कथन लाइसोसोम के संदर्भ में असत्य है? ये सन, ये रचना व कार्य में एक रूपी व एक समान होते हैं, ये कथन बिल्कुल असत्य है। The two sub units of ribosome remain united at a critical ion level of. Ribosomes की दो उपइकाइयाँ किस आयन के क्रांतिक स्तर पर संयुक्त होती हैं? तो राइबोसोम्स दो सब यूनिट से मिलकर बने होते हैं। देखो दो प्रकार के राइबोसोम्स होते हैं, अस्सी एस प्रकार के जो यूकैरियोटिक सेल में पाए जाते हैं, सत्तर एस प्रकार के जो प्रोकैरियोटिक सेल में पाए जाते हैं। तो ये जो अस्सी एस सत्तर एस होते हैं इनमें भी दो सब यूनिट होती हैं, तो दोनों सब यूनिट आपस में मैग्नीशियम आयन के थ्रू कनेक्ट होती हैं। Question number 82, what would happen if lysosomes get ruptured inside the cell in which they are present. क्या होगा जब लाइसोसोम जिन कोशिकाओं में उपस्थित हों उन्हीं में विघटन हो जाएं, विघटित हो जाएं, तो कोशिकाएं विखंडित हो जाएंगी, क्योंकि उसमें बहुत ही जो हानिकारक पदार्थ हैं वो सब लाइसोसोम के अंदर भरे रहते हैं। Question number 83, three of the following statement regarding cell organelles are correct while one is wrong, which one is wrong. कोशिकांग, कोशिकांगों के विषय में निम्नलिखित में से तीन कथन सही हैं, एक गलत है, कौन सा कथन गलत है? तो गलत कथन है lysosomes are double membraned vesicles.
Bounded off from Golgi apparatus and contains digestive enzymes. देखो ये डाइजेस्टिव एंजाइम पाचक रस तो होते हैं लाइसोसोम में, लेकिन लाइसोसोम्स दोहरी झिल्ली वाले आशय नहीं होते, ये सिंगल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, टू मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर नहीं होते, इसलिए ये कथन गलत है। Question number 84, lysosomes are so called because these contains. Lysosome का नाम लाइसोसोम क्यों पड़ा? क्योंकि इनमें डाइजेस्टिव एंजाइम या पाचक एंजाइम्स होते हैं जो लाइसिस करते हैं। क्या करते हैं? किसी भी चीज़ को तोड़ने का कार्य करते हैं, किसी भी परत को। तो लाइसोसोम मतलब लाइसिस से शब्द आया हुआ है, पाचक एंजाइम होते हैं। The organelles whose major function is stored of hydrolytic enzymes are, वह कोशिकांग जिनका मुख्य कार्य जल अपघटनीय एंजाइम का संचय करना है, तो होते हैं lysosomes. The largest sub unit of prokaryotic ribosomes is, जो लार्जेस्ट सब यूनिट होती है वो फिफ्टी होती है, फिफ्टी और फोर्टी मिलकर अस्सी एस राइबोसोम्स बनाते हैं। Which one of the following structures is an organelle within a organelle, निम्न में से कौन सी वह संरचना है जो अंगक के भीतर अंगक होती है, अंग के भीतर अंग, तो ये राइबोसोम्स होते हैं, क्योंकि बाकी पराक्सीसोम, मीसोसोम और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है ये सभी साइटोप्लाज्म में ऐसे ही अंगक के रूप में पाए जाते हैं, लेकिन राइबोसोम्स जो हैं वो अंगक के अंदर अंगक होते हैं। जैसे कि मान लो ये एक सेल है, इसके अंदर राइबोसोम्स भी हैं, पराक्सीसोम है, गाल्जी काय हैं, गाल्जी काय हैं और माइटोकॉन्ड्रिया भी है, माइटोकॉन्ड्रिया है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी है। तो ये सब अंगक हैं, कोशिका अंगक हैं। लेकिन राइबोसोम्स जो हैं ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी पाए जाते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया खुद एक कोशिका अंगक है और इसके अंदर पाए जाते हैं राइबोसोम। तो राइबोसोम ऐसे वे संरचनाएं हैं जो कोशिका अंगक के अंदर अंगक होती हैं। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, the cell organelle showing extensive polymorphism is, कोशिकांग जिसमें बहुत अधिक बहुरूपता पाई जाती है को कहते हैं। तो लाइसोसोम होते हैं, बहुत प्रकार के पाए जाते हैं, इनमें बहुत सारी बहुरूपता होती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लाइसोसोम्स। अगला क्वेश्चन है 89, lysosomes are known as.
Suicidal bags, suicidal bags because of. Lysosome को आत्महत्या की थैली क्यों कहते हैं? इनमें कैटालिटिक एंजाइम पाए जाते हैं, इसीलिए इसको आत्महत्या की थैली कहते हैं, suicidal bags. Which of the following is present both in prokaryotic and eukaryotic cells. निम्न में से कौन सा कोशिकांग दोनों प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है? तो राइबोसोम जो है कोई भी कोशिका हो, प्रोकैरियोटिक हो, यूकैरियोटिक हो, चाहे बैक्टीरिया हो, कुछ भी हो, कोई भी सेल्स हो, सब में पाया ही जाता है ribosomes. Which of the following cell organelles is having single layered unit membrane. तो ये जो लाइसोसोम्स होते हैं ये सिंगल मेम्ब्रेन होते हैं, बाकी सेंट्रोसोम, मीसोसोम और केंद्र के सब डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर हैं। Ribosomes of bacteria, mitochondria, prokaryotes and chloroplast are. देखो यूकैरियोटिक सेल में जितने राइबोसोम होंगे वो अस्सी इस प्रकार के होंगे, और राइबोसोम जो बैक्टीरिया में होंगे, प्रोकैरियोट में होंगे, क्लोरोप्लास्ट में, ये सब सत्तर इस प्रकार के होते हैं। Which of the following cell organelles lacks a unit membrane. ऐसा कौन सा अंगक है जिसमें कोशिका झिल्ली ही नहीं होती है? तो होते हैं राइबोसोम्स। राइबोसोम्स में झिल्ली एब्सेंट होती है, ये अनमेम्ब्रेन्ड स्ट्रक्चर होते हैं। Mitochondria double membrane, lysosome single membrane, spherosome single membrane, और जो राइबोसोम्स होते हैं ये अनमेम्ब्रेन्ड होते हैं, अनमेम्ब्रेन्ड स्ट्रक्चर होते हैं। The eighty S ribosomes are present in, तो ये एट्टी एस यूकैरियोटिक में होते हैं, क्योंकि साइनोबैक्टीरिया और बैक्टीरिया प्रोकैरियोटिक सेल इनमें सब में सत्तर इस प्रकार के होते हैं और यूकैरियोटिक सेल में एट्टी एस प्रकार के राइबोसोम्स होते हैं। The site of protein synthesis in plant is the, पौधों में प्रोटीन संश्लेषण की जगह क्या होती है? तो प्रोटीन के फैक्ट्री राइबोसोम्स ही कहे जाते हैं, कहीं हर प्रकार की सेल में पाए जाते हैं, प्रोटीन का संश्लेषण कहते हैं, तो ये राइबोसोम सही हो जाएगा। The cell organelle associated with intracellular digestion of micromolecules is, कौन सा कोशिकीय अंगक बृहद अणुओं के अंतःकोशिकीय पाचन से संबंधित है? तो ये होते हैं लाइसोसोम्स। अब क्वेश्चन नंबर है ninety seven, which of the following is responsible for the origin of lysosome. निम्न में से कौन लाइसोसोम की उत्पत्ति का कारण है? तो गोल्जी काय में ही लाइसोसोम बनते हैं। लाइसोसोम का निर्माण गोल्जी अपरेटस या गोल्जी कॉम्प्लेक्स में होता है। Ribosomes are made up of, ribosomes काहे के बने होते हैं? राइबोसोम्स किसके बने हुए होते हैं? तो ये आरएनए और प्रोटीन से मिलकर बने हुए होते हैं। आरएनए और प्रोटीन की दो सब यूनिट बनी होती हैं और दोनों आपस में मैग्नीशियम आयन के थ्रू जुड़ी होती हैं। Question number 99, sub unit in prokaryotic ribosomes is, prokaryotic ribosomes में उप इकाई होती है, तो प्रोकैरियोटिक राइबोसोम्स में उप, उप इकाई कौन सी होती है?
उप इकाई फोर्टी प्लस थर्टी होती है। कौन कौन सी होती है? ये गलत है। पहला है A forty S and thirty S, तो ये सत्तर एस प्रकार का बनाती है। Forty S and thirty S is equal to होता है seventy S. What is true about ribosomes? Ribosomes के विषय में कौन सी एक बात सही है? ये राइबोन्यूक्लिक अम्ल तथा प्रोटीन के बने होते हैं। राइबोसोम जो हैं ये आरएनए और प्रोटीन के बने हुए मॉलिक्यूल्स हैं। The colour of rose petals is due to water soluble pigment present in the. गुलाब की पंखुड़ी का रंग लाल जल में घुलनशील वर्णकों के द्वारा होता है जो उपस्थित होते हैं। तो ये उपस्थित होते हैं रिक्तिकाओं में, जो उसमें वैक्यूल्स होते हैं उसी में उपस्थित होते हैं। इसीलिए तो पानी में घोलने के कारण वो वैक्यूल से बाहर निकल आते हैं। टोनोप्लास्ट इज आ, टोनोप्लास्ट क्या है? टोनोप्लास्ट जो वैक्यूल्स होता है प्लांट सेल्स के अंदर लगभग नाइन्टी परसेंट स्थान घेरे हुए एक संरचना होती है जिसको रिक्तिका या वैक्यूल्स कहते हैं। तो कवरिंग लेयर ऑफ वैक्यूल्स, इसका जो आवरण होता है रिक्तिका का, वैक्यूल्स का, उसको टोनोप्लास्ट कहते हैं। In which one of the following would you expect to find glyoxysome? निम्नलिखित में से किस एक में आपको ग्लाइऑक्सीसोम्स के मिलने की आशा होगी? गेहूं का भ्रूणपोष या अरंड का भ्रूणपोष? तो जो अरंड का भ्रूणपोष होता है एंडोस्पर्म ऑफ केस्टर, उसमें क्या पाया जाता है? उसमें ग्लाइऑक्सीसोम्स पाए जाते हैं। तो लगभग फिफ्टी क्वेश्चन, फिफ्टी थ्री क्वेश्चन आज डिस्कस हो चुके हैं। तो आज की क्लास हम लोग यहीं एंड करते हैं और हमारे क्लास चैनल पर बने रहिए और वीडियो देखते रहिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए। तो हमारे चैनल Bsc World, World को like, subscribe, subscribe and share करें। और कोई भी अगर प्रॉब्लम है, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए या क्वेश्चन प्रैक्टिस चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करिए। और इसके पीडीएफ कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएंगे आपको। और जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन आएंगे वो इम्पोर्ट कौन-कौन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं थ्योरेटिकल, और किन उनको डिटेल में एनालिसिस के साथ एक सेशन ले के आ रहे हैं, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं आराम से। और बने रहिए हमारे चैनल पर, पढ़ाई करते रहें। तब तक के लिए okay bye, all the very best.